Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज हम आपको can can skirt की कटिंग एंड स्टिचिंग बताएंगे, जिसके लिए हमने फैब्रिक लिया है तीन मीटर और can can लिए हमने थ्री मीटर। तो चलिए अब इसे बनाना सीखते हैं। तो सबसे पहले हमने कपड़े को सिंगल फोल्ड कर लिया है। खुली वाली साइड हमने इस तरफ रखी है और बंद वाली साइड अपनी तरफ रखी है। अब हम ऊपर की साइड से एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे ताकि जो हमारा कपड़ा है वो ऊपर से सीधा हो जाए। देखिए इस तरीके से हम सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे और अब कपड़े की साइड से कटिंग कर लेंगे। अब सबसे पहले हम कपड़े में बेल्ट की कटिंग करेंगे। तो बेल्ट की चौड़ाई रखेंगे हम साढ़े चार इंच और हम कपड़े में दो बार साढ़े चार पे निशान लगाएंगे क्योंकि जो हमारा बेल्ट है वो एक बार में पूरा नहीं होगा। इसके लिए हम दो बार कटिंग करेंगे बेल्ट की और इस तरीके से इन निशानों को सीधा मिलाएंगे। देखिए इस तरीके से। और अब इन निशानों के ऊपर कटिंग कर लेंगे। देखिए हमारी बेल्ट की कटिंग हो गई है। अब हम इस कपड़े को साइड रख लेंगे। अब जो हमारा बाकी का कपड़ा है उसे हम इस तरीके से डबल फोल्ड करके रख देंगे। ये देखिए इस तरीके से। पहले से हमारा कपड़ा फोल्ड था और इसके बाद हमने इसको दोबारा फोल्ड किया हुआ है। तो जो बंद वाली साइड है वो हमारी तरफ ही रहेगी और जो खुली वाली साइड है वो इस तरफ रहेगी। अब हम सबसे पहले ऊपर की साइड से एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे क्योंकि जो हमारा कपड़ा है वो ऊपर की तरफ से सीधा नहीं है। तो हम कपड़े को सीधा करेंगे इस तरीके से। अब हम लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो लंबाई है हमारी छत्तीस इंच, उसमें से हम डेढ़ इंच माइनस करेंगे क्योंकि ये हमारा ऊपर से इलास्टिक आएगा। अब डेढ़ इंच माइनस करने के बाद ये आएगा साढ़े चौंतीस, तो हम साढ़े चौंतीस पे निशान लगाएंगे लंबाई के लिए और उसमें डेढ़ इंच प्लस करेंगे। ये डेढ़ इंच हम इसलिए प्लस कर रहे हैं क्योंकि ये हमारा नीचे से कटिंग में जाएगा। इसी तरीके से हम इस साइड से भी डेढ़ इंच छोड़ के छत्तीस पे निशान लगाएंगे। और इन निशानों को आपस में मिला लेंगे।
अब हम छः कली वाला स्कर्ट बना रहे हैं तो सबसे पहले हम वेस्ट की मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो वेस्ट है हमारी छब्बीस इंच, उसमें हम फोर इंच प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा तीस इंच। इसको हम दो से डिवाइड करेंगे तो अब आएगा हमारा पंद्रह इंच। अब हम फिफ्टीन को फोर से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा हमारा थ्री पॉइंट सेवन फाइव। अब थ्री पॉइंट सेवन फाइव में हम हाफ इंच मार्जिन के लिए प्लस करेंगे तो इसमें हम ज़ीरो पॉइंट फाइव प्लस करेंगे तो ये आएगा हमारा फोर पॉइंट टू फाइव। तो फोर पॉइंट टू फाइव की मार्किंग हम इस साइड से करेंगे और फोर पॉइंट टू फाइव की मार्किंग हम इस साइड से करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम इंच टेप से निशान लगाएंगे फोर पॉइंट टू फाइव में और इस साइड से भी इसी तरीके से निशान लगाएंगे फोर पॉइंट टू फाइव में। अब इन निशानों को हम आपस में मिला लेंगे। तो देखिए हम इस तरीके से सीधे निशान लगाएंगे। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए इस साइड से हमारी ये चार कलियां आ गई हैं और इस साइड से हमारी दो बंद वाली कलियां आ गई हैं। अब हमने जो कलियों की कटिंग करी है वो हमने तिरछे में करी है, जिसके वजह से जो तिरछी वाली साइड है वो बड़ी आ जाती है, इसीलिए हम सीधी वाली साइड को तिरछी वाली साइड के ऊपर इस तरीके से रखेंगे। और जो आपको नीचे से एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसकी कटिंग करेंगे। जब हम निशान लगा रहे थे तो इसीलिए हमने वहाँ पे नीचे की साइड से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा के लिए एक्स्ट्रा पे निशान लगाए थे, ताकि जो हमारा कपड़ा है वो हम यहाँ पे कट करेंगे। देखिए इस तरीके से हम कपड़े को पलट लेंगे और ऊपर की साइड से भी एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। और इसी तरीके से हम दूसरी कली दूसरी कलियों को भी कट करेंगे। देखिए इस तरीके से हम सीधी वाली साइड को तिरछी वाली साइड के ऊपर फोल्ड करके रखेंगे। और अब जो ये नीचे से एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी भी कटिंग करेंगे। इसी तरीके से हम ऊपर की साइड से भी कट कर लेंगे। ये देखिए हल्का सा हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है, इसकी हम कटिंग करेंगे। तो ये हमारी कलियों की कटिंग हो गई है।
तो ये हमारी स्कर्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। चलिए अब इसे बनाने स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इस साइड से एक कली उठाएंगे और इस साइड से दो कलियों को उठा लेंगे। अब जो बंद वाली कली है उसे हम इस तरीके से खोलेंगे और तिरछी वाली साइड के ऊपर इस तरीके से सीधी वाली साइड को रखेंगे और इस साइड से भी हम सेम इसी तरीके से रखेंगे। तिरछी वाली साइड के ऊपर सीधी वाली साइड को इस तरीके से रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमने ये सिलाई लगा ली है। इसी तरीके से हमने बाकी तीन कलियों को भी रेडी कर लिया है। ये देखिए, अब हम इस कली को इस कली के ऊपर उल्टा करके रख देंगे। दोनों कलियों की सुलटी साइड हम अंदर की तरफ रखेंगे और इस साइड से सिलाई लगाएंगे, उस साइड से हम सिलाई नहीं लगाएंगे। देखिए इस तरीके से हमने सारी कलियों को आपस में जोड़ लिया है। अब जो हमने बेल्ट के लिए दो पीस कट करे थे उनको हमने ज्वाइन कर लिया है इस तरीके से। अब कलियों के ऊपर हम इस तरीके से बेल्ट को उल्टा करके रख लेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो देखिए हमने ये सिलाई लगा ली है। अब जो ये अंदर का मार्जिन है उसे हम ऊपर की तरफ रखेंगे और नीचे की साइड से यहाँ पे एक सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए हमने नीचे की साइड से सिलाई लगा ली है। अब हम ऊपर की साइड से इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करेंगे और पलट लेंगे और ऊपर की साइड से सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने बेल्ट को रेडी कर लिया है। अब हम नीचे की साइड से इसमें उरेब पट्टी लगाएंगे और इसमें सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए हमने उरेब पट्टी लगा के नीचे से घेर को तैयार कर लिया है। अब हमने घेर में can can लगाने के लिए मार्किंग कर ली है। तो ये हमने किस तरीके से लगाई है हम आपको बताते हैं। तो ये हमने कैन को फोल्ड करके रखा हुआ है। देखिए इस तरीके से हमारा ये कैन फोल्ड है। अब हम इसकी लंबाई मेज़र करेंगे। तो इसकी लंबाई आ रही है हमारी बीस इंच और जो हमने घेर पे निशान लगाया है वो हमने इक्कीस इंच पे लगाया है। ये देखिए हमने कैन की लंबाई से एक इंच एक्स्ट्रा निशान लगाया है घेर पे। ये देखिए अब हम कैन में प्लेट्स लगाना स्टार्ट करेंगे। तो हम ओपन वाली साइड से कैन में प्लेट्स लगाना स्टार्ट करेंगे। इसमें हम बॉक्स प्लेट्स लगाएंगे। तो इस तरीके से हम एक प्लेट बनाएंगे और इस साइड से भी इस तरीके से अंदर की तरफ के लिए प्लेट को बनाना स्टार्ट करेंगे।
देखिए इस तरीके से। और इसी तरीके से हम सारी प्लेट्स को बनाएंगे। इसी तरीके से हमने सारे कैन में प्लेट्स लगा ली हैं, ये देखिए। अब हम कैन को साइड करेंगे और घेर को बिछा लेंगे। देखिए इस तरीके से घेर को हम अच्छे तरीके से बिछाएंगे। और अब हम कैन को लेंगे और जहाँ पे हमने निशान लगाए हैं वहाँ पे कैन को इस तरीके से रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए हमने कैन को अटैच कर लिया है घेर में। अब आती है इलास्टिक की बारी। तो हम इलास्टिक को बेल्ट के अंदर डालेंगे और इसमें सिलाइयाँ लगा लेंगे। देखिए हमने ये इलास्टिक डाल लिया है। अब हम स्कर्ट को ज्वाइन करेंगे। तो सुल्टी वाली साइड हम अंदर की तरफ रखेंगे और कपड़े को इस तरीके से पलट लेंगे। ये देखिए अब हम कैन को ठीक से एडजस्ट करेंगे, ये देखिए, ताकि जो हमारा कपड़ा है और कैन है वो ऊपर नीचे ना हो, और साइड से सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारी can can skirt का फाइनल लुक, जो कि कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.